हेलो दोस्तों कैसे है आप नए वीडियो में आपका स्वागत है आज हम पुराने चूडियों से वॉल हेंगर बनाएंगे तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं लेट्स टार्ट देखिए इसके लिए मैंने पूराने चूडिया थी मेरे पास वो लिया है और इसको हमें जो वूल रहता है वूल का धागा उसको इस तरीके से आपको टाइ करना है पूरे चूडिया पे आपको कवर करना है अब यह में और एक वूल का धागा लेना है अलग कलर का और इसको इस तरी की से आपको टाई करना है चार बार कर actuinating, कि एलक यह रहा दो कर सब्सक्रस दिखें चार चुड़िया लेकर ондड्स है केना यह उसके ऊपर आपको तेन उसके ऊपर दो और एक इस तरी के से वैसी आपको नीचे स्टीक करते जाना है वाल हेंगर की डेकोरेशन के लिए मैंने इस तरह के सिवुलन से लटकन बनाए है इसके उपर आपको मनी डालके डेकोरेट करना है जो हमने लटकन बना है उसको इस तरीके से नीचे की सेड में आपको स्टीक करते जाना है यहापे मैंने डेकोरेशन के लिए कट मिरर का इस्तमाल किया है इसके लिए मैंने पूराने चूडिया थी मेरे पास वो लिया है और इसको हमें जो वूल रहता है उसको इस तरीके से आपको टाइ करना है पूरे चूडिया पे आपको कवर करना है देखिए गई इस तरीके से आपको चार चूडिया लेके आपको ग्लू गन से स्टीक करना है उसके उपर आपको तीन, उसके उपर दो और एक इस तरह के से वैसी आपको नीचे स्टीक करते जाना है अभी मैं डेकोरेशन के लिए वूलन का फ्लावर बनाना है तो इसके लिए मैंने पेन लिया है और इसको इस तरह के से वूल का धागा टाई करना है और उसके उपर दूसरा धागा लेके आपको उसके उपर रोल करना है जो हमने पेन के उपर रोल किया है उसके अंदर जो धागा है उसे इस तरह के से निकाल के आपको नौट बनना है तो हमारा फ्लावर जो है वो रेडी हो गया है देखिए गैज इस तरकी से हमने जो फ्लावर्स बनाए है वो चूडियों के अंदर इस तरकी से स्टीक करना है और इसके उपर मनी लगा के डेकोरेट करना है जो हमने लटकन बना है उसको इस तरकी से नीचे की सैड में आपको स्टीक करते जाना है देखिए गैज इस तरकी से हमारे पूराने चूडिया से वॉल हेंगर अच्छे तरकी से बन गए है वहुत ही अच्छे और अट्रेक्टिव दिख रहे हैं सुन्दर दिख रहे हैं स्ट ओप आपका आज का मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना शेयर करना और कमेंट्स करना और अगर आप मेरे चैनल पे नए विजिट करे हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग बाबाई